हलो दोस्तोपी जीस एन्या theorलिक सेंटर में आपका स्वागत है मैं प्यूस पॉश पांडे आज लेकर आयो हूं इसे पहले Leakर आया था कंसरा जो निर्फिंग से लिघ देखिया एक पहला कोशन्यषा सब्षार का इसे तरह श्ला इस क्लिन क्लीन अ रख्रियर को च्कुलेंट की के लिए याद रखेगा दूसरा फर्स गूल्ड एट्यर्ट इंटिंट में बना है आप debit or credit card ले जाएए वहाँ से आप गोल्ड निकाल सकते हैं पहली बार है और इसका नाम है गोल्ड का ATM देखिए इसका नाम है गोल्ड का ATM यह पहली बार बना है तिसरा पुर्शन आईए worm दोस्तों और यह वाइरस के चलते होता है ताइवान ने और चैना के लोकेशन मिला था हमें याद रखेगे नॉमंबर में यह में साइबर एक को इसको इसको दाउन खर दिया गया था ठीक है ना वान रसरे काम करते हैं नामко को चेंज करने में और वायरेस के बारे में उसका रिसेट्स करना है उसके अलग-अलग क्या-क्या उसके लक्षन हो सकते हैं एमपॉक्स जो है ना एमपॉक्स उसका नाम रखा गया है ठीक है अब आईए एक नया नुक्लियर पाउर प्लांट कहां कक्रापुर गुजरात में डॉस्तों ठीक है बनिहाल कट्रा रिल्वे है वह भारत की सबसे लॉंगेस स्क्रेट टरनल अंहां से ट्रेंग गुजर की जाती है सबसे लंबा जो है ना वह है कौन सा भारत है बनिहाल कट्राविए लाइटिके कल यानी ऑफि आर यह रिष्टा देखिए यह है क्या फ़र्स ग्रीन इस्टिल ब्रांड है फ़र्स्ट ग्रीन स्टिल ब्रांड का मतलब होता है दोस्तों जो स्टिल बनाने में जो फोसिल का यूज होता है कोईला जैसे अधर चीजे जिसका रिनिवर्बल नहीं होता तो क्या है न कि यह ग्रीन नहीं होते तो भारत ने लॉंच किया है कल्यानी गुरूप ने फर्स्ट ग्रीन स्ट जहादा चिरी का प्रौदूस करता हैए और सबसे ज्यादा कमजुम करता है और एक्स लोग तो सुगर यह अना ब्रौदूसर्टर ऑपगर और सबसे ज्यादा भारत में महहरास्तर फिर यूपी और और कानात का है याद रखेगा इंटरनेशनल यह अव्मिलेट ये दो हजार तेश जो है न वह इन्टरनेशनल यह अफ मिलेट है और यह किस अंस्तान ने वे है और यह फूड एन अग्रिकल्चर और्गनाईजेशन जो और्गनाईजेशन है यह भारत का इनिसियेटिव था भारत ने कहा था 2023 को मिलिट का क्या किया जाए इंटरनेशनल यह माना जाए देखिए यह पेट्राइट मिसाइल सिस्टम है अभी यूक्रेयन के राश्पति गये थे USA और उन्होंने USA ने अमेरिका ने वादा किया है यह पेट्राइट मिसाइल सिस्टम देने के लिए और यह सर्फेस टु यह गाइडेट मिसाइल सिस्टम है दोस्तों यह यूक्रेयन को कौन देगा USA देगा गूगल पे फाइन हुआ है 936 करूर का दोस्तों इसका कारण क्या है कि जो कंपटीशन एक्ट है भारत में 2002 इसका मतलब क्या होती है कि कंपटीशन है बरकरा रखना चाहिए जैसे ऐसा नहीं होना चाहिए कि एक जो है कंपटीटर दूसरे कंपटीटर को खा के और मोनोपोली कर रहा है मतलब खूदी बिजनेस करने की चक्कर में है सिधा तो उसके एगंश में इनोंने काम किया होगा जिसके चलते 936 करूर की पेनल्टि पड़ी थी पिर देखे नौर्थ इंडिया का फ़र्ष डेटा सिंटर जो है दोस्तों वो ग्रेट आणोरडा में बनेगा नौर्थ इंडिया उसका पहला डेटा सिंटर और डेटा सिंटर हो नेटवर्किंग के प्रोसेस होती है तो वहां पर क्या उता न डेटा को स्टोर किया जाता है वह होती है नौट इंडिया का फर्स्ट डेटा सेंटर कहां ग्रेटर नोड़ा में इंट्रेकरेटर दिए एक वापर के का मतलब होता है पानी दुस्तों और अन चाहिए विद्वर इंडिया टेटा सेंटर देखें इंडिया टेटा सेंटर परिदाबाद रियाना में खोला जाएगा दोस्तों इंडिया बैलॉजिकल टेटा सेंटर ठीक है यह नाधा नाधा प्रापरभू कमपे गोर्ण यह X आठ फिट टॉल स्टेचु है बंगलोर में इनका स्टेचु अथ्ering बोला जाता एक दोस्तों स्टु यांसर देखियेगा नदा प्राव बूर्ध केमपे गोरा ठीक है तेखिए दिवालि पाप्लिक होली अब होगा निवाक सिटी में 2023 से दोस्तों दिवाली पब्लिक होलिडे दिवाली पे छूटी होगी अमेरिका में 2023 से निवाक सिटी में वर्ल्ड फर्स्ट ओरल के विट देखिए जो ओरल कोविड वैक्षिन है इसका मतलब होती है लेने वाली मुझे ऐसे बुन्द बुन्द करके तो उसको क्या बोलते हैं वर्ल्ड फर्स्ट ओरल कोविड वैक्षिन चाइना देखिए यह कोविड फेल आने वाला चाइना और यह सब काम भी करता है चाइना यह देखिए मोना लुआ वलकोनो देखिए यह हवाई करें वलकोनो फिर और प्रेeur अक्टीव हुआ है 38 साल पहले यह एक्टीव नहीं था दोस्त वह अक्टीव साल से 38 साल से यह एक्टीव नहीं था फिर वापस इसको ध्यान रखे गया मोना लुआ वलकोनो इसको याद रखेए यह पहाँ है हवाई प्राइ आइलेंड इंटरनेशनल गेता महच्छ फ्दॉत फ्रिया धुरिफटा हर्याणा मेंस हर्याणा में common ac गीता मच्छो ऊप्र दोस्तों देखें आई एंड यूएस इस टीए डेखें ये इंडिया ऐस्ट्रेलिया का बीच में आग्रिमेंट है और इसका क्या है कि 96.4% जो इंदिया से एक्सपोर्ट होगा एस्ट्रेलिया में उसे वह फ्री होगा डियूटी फ्री होगा दोस्तों ठीके तो आइ ये चुछ सकती 4.0 आइस एस शी टीए बोला जाता है फ्री फ्री तरीके से अगरिमेंट है इंदिया और एस्ट्रेलिया के बीच में डिश् सकती 4.0 campaign, यह देखिए डिजटल सकती 4.0 campaign, यह किसलिए होती है यह empowerment करना women को women के लिए, यह किसने start किया था national commission of women national commission of women ने यह start किया था digital सकती 4.0 और यह empower करना literacy बढ़ानी है, सक्छरता बढ़ानी है, digital education में women के लिए, ठीक है ये सक्षाता बढ़ानी है उमेन के लिए